Hello students, today let's start the sixth chapter of first flight, The Hundred Dresses. The Hundred Dresses ये पार्ट सेकंड है क्योंकि पास्ट फ़र्स्ट का हमने फिफ्थ चैप्टर में स्टडी कर ली है। पार्ट सेकंड है ये द हंड्रेड ड्रेसेस यानी सौ पोशाकें। ये जो चैप्टर था हमने जो लास्ट फिफ्थ चैप्टर की स्टडी की सौ पोशाकें, वो अभी इनकम्प्लीट था। अब इस चैप्टर में हम इसको कंप्लीट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो उसमें हमने क्या स्टडी की थी कि जब वांडा की जो ड्राइंग थी उसको सब अप्रिसिएट कर रहे थे, सब उसकी प्रशंसा कर रहे थे, खुश हो रहे थे, लेकिन उस दिन वांडा नहीं आई थी। और उनकी जो अध्यापिका थी मिस मेसन, उन्होंने सोचा था कि शायद वांडा कल आएगी, तो वो वेट करते हैं, लेकिन वांडा कल भी नहीं आती है। सब उसका इंतज़ार करते हैं। फिर क्या होता है कि मिस मैसन को वांडा का पिता के द्वारा लिखा हुआ एक पत्र मिलता है और उस पत्र में उन्होंने क्या लिखा था, आदरणीय अध्यापिका, मेरी वांडा अब आपके विद्यालय में और नहीं आएगी, जेक भी नहीं, अब हम बड़े शहर में जा रहे हैं, अब पोलक कहकर कोई नहीं चिल्लाएगा। यानी वांडा का सब मजाक बनाते थे ना उसके नेम का, उसको विदेशी कह करके पुकारते थे, उसका नाम जो है थोड़ा अनकॉमन था इसीलिए। और लिखा उन्होंने आगे कि अब कोई नहीं पूछेगा कि यह मजाकिया नाम क्यों, बड़े शहर में बहुत से मजाकिया नाम होते हैं। भवदिया जैन पेत्रोंस्की। ये पत्र उन्होंने मिस मैसन को राइट किया जो उनकी अध्यापिका थी। और ये पत्र पढ़ के वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई, अपसेट हुई और दुखी भी हुई। और उन्होंने जब ये पत्र क्लास में पढ़ा तो सारे बच्चे सुनकर एकदम से शांत हो गए, सारी कक्षा एकदम शांत हो गई। वांडा के पिता का जो नोट सुनकर मैडी ने बहुत बुरा अनुभव किया। जो मैडी पैगी थी ना, जो उसका मजाक उड़ाया करती थी, लेकिन उसमें पैगी उसका मजाक उड़ाती थी, मैडी नहीं उड़ाती थी। तो मैडी को तो सुनकर बहुत दुख हुआ और उस दिन उससे कुछ पढ़ा भी नहीं गया, जो भी उसने याद करने का प्रयास किया उससे हुआ नहीं। और क्योंकि वह क्या महसूस कर रही थी कि वह पैगी के समान बुजदिल और अपराधी थी, क्योंकि पैगी वांडा के के साथ गलत व्यवहार करती थी और वो उसके साथ वहाँ पर चुप खड़ी हुई सुनती रहती थी, वो उसका कोई ऑब्जेक्शन नहीं उठाती थी। अब मैडी कहती है कि मैं वांडा से कहना चाहती हूँ कि वह उसकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुँचाना चाहती थी। वह वांडा को खोजने और उससे यह कहने कि उसकी प्रतियोगिता, उसने प्रतियोगिता जीत ली है वांडा ने, और उसकी जो सौ पोशाकें जिनके बारे में वह बातें करती थी बहुत ही सुंदर थी।
वह पैगी के साथ वोगिंस हाइट्स पर जाना चाहती थी, जहाँ पर वांडा रहती थी। पैगी ने भी सोचा कि उसने उसे कभी विदेशी कहकर नहीं बुलाना। उसने उसके नाम का भी मजाक नहीं उड़ाया। उसने सोचा कि बांडा बहुत मौन थी। उसने कभी नहीं सोचा कि उसमें यह जानने की बुद्धि है कि वो उसका मजाक उड़ा रही हैं। पैगी को ऐसा लगता था कि जैसे कि उसने कभी उसका मजाक ही नहीं उड़ाया और बांडा के, बांडा को इतना सेंस ही नहीं था कि उसे यह महसूस होगी कि उसका मजाक उड़ा रहा है, क्योंकि वह किसी का ऑब्जेक्शन ही नहीं उठाती थी कि उसका कोई मजाक उड़ा रहा है या नहीं। लेकिन मैडी को आशा थी कि वे बांडा की को खोज लेंगी, उसको ढूंढ लेंगी और वे उससे ये कहेंगी कि हमें बहुत दुख है कि या सारे स्कूल को बहुत दुख था कि उन्होंने उसका मजाक बनाया है, लेकिन उसके अंदर एक विलक्षण प्रतिभा थी। सारा स्कूल उसको बधाई देना चाहता था और वह उससे ये भी कहना चाहती थी कि अब कोई व्यक्ति उसका कोई बच्चा मजाक नहीं उड़ाएगा और सभी बच्चे जो हैं उसके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे। मैडी को वांडा का घर मिला। मैडी और पैगी जब वांडा के घर गए तो उनको उसका घर मिला। उसका घर नीली पोशाकों की याद दिला रहा था क्योंकि दोनों समान दिखते थे, मैडी का, बांडा का घर और उसकी पोशाकें। जैसे उसकी पोशाकें बेकार सी, जीर्ण शीर्ण सी थी, उसी तरीके से उसका घर भी एकदम जीर्ण और शीर्ण था, किंतु साफ था। ऐसी ही बांडा की फीकी नीली सूती पोशाकें थी जो वो स्कूल पहन करके जाती थी। मैडी ने अब गहराई से बांडा के बारे में विचार किया, उसकी फीकी नीली पोशाकों के बारे में सोचा, उस छोटे के छोटे से घर के बारे में गहराई से सोचा जिसमें वह रहती थी। उसने उन चमकीले सौ पोशाकों के बारे में भी विचार किया जो कक्षा में कतार से लगी हुई थी। और उसने अब क्या निर्णय लिया था कि वह अब और बगल में नहीं खड़ी रहेगी किसी भी व्यक्ति के। जब कोई व्यक्ति किसी की मजाक बनाएगा या उड़ाएगा तो वो चुप खड़ी होकर के नहीं देखेगी, बल्कि उसका ऑब्जेक्शन उठाएगी और ऐसा गलत व्यवहार करने से उसको रोकेगी, किसी भी व्यक्ति को रोकेगी। और वह इसके लिए पैगी की मित्रता छोड़ने को भी तैयार थी। उसकी उसे परवाह नहीं थी कि पैगी उससे उसकी मित्रता ख़त्म कर देगी। अब मैडी ने विचार कर लिया था कि वह अब किसी को भी अप्रेशन नहीं करेगी, दुखी नहीं करेगी। अब मैडी और पैगी ने विचार किया कि वह अब उसको पत्र लिखेंगी और पत्र के माध्यम से उसकी जो कलाएँ थी, ड्राइंग थी, उसकी प्रशंसा करेंगी और सॉरी बोलेंगी, माफ़ी मांगेंगी।
और उसने पूछा, पत्र लिखा उन्होंने और उसमें उन्होंने लिखा कि प्रतियोगिता में उसकी जीत का उल्लेख किया और कहा कि जहाँ वह रहती है, जहाँ वह गई है, क्या उसे अपनी नई अध्यापिका पसंद है? यद्यपि वह बांडा से अपने व्यवहार पर खेद प्रकट करना चाहती थी, किंतु पत्र उन्होंने जो लिखा, उन्होंने पूछा कि क्या तुम्हारी जो अध्यापिका है वो तुम्हें पसंद है, लेकिन उन्हें उनके पत्र का कोई भी जवाब नहीं मिला। पैगी तो इस बात को भूल गई थी, लेकिन मैडी इस बात को नहीं भूल पा रही थी। वह रात को नहीं सो पाती थी और उसे ये बातें बहुत बेचैन करती थी कि उन्होंने बांडा के साथ बहुत गलत व्यवहार किया। अब मिस मैसन को बांडा का एक पत्र मिला और मिस मैसन ने उन बच्चों को बताया कि बांडा का पत्र आया है और इस पत्र में उसने अपनी चित्रकारी पैगी और मैडी को दी है। और उसने कहा कि मेरी जो चित्रकारी है, जो ब्लू रंग की और ग्रीन रंग की है, तो वो चित्रकारी मेरी मैगी और मैडी और पैगी को दे दी जाए। उसने बताया कि जो मेरी ब्लू रंग की ड्राइंग है वो मैडी को दी जाए और ग्रीन रंग की पैगी को दी जाए। और वो दोनों उस ड्राइंग को लेकर बहुत प्रसन्न थी। ये एक क्रिसमस पर आया हुआ पत्र था और उन्हें लग रहा था कि यह बांडा ने उन्हें क्रिसमस गिफ्ट दिया। पैगी ने सोचा कि उसने उसे कभी विदेशी कहकर नहीं बुलाया, उसने उसके नाम का भी मजाक नहीं उड़ाया। उसने सोचा कि बांडा बहुत मौन थी, लेकिन ऐसा नहीं था। और बांडा ने अपने पत्र में ये भी लिखा था कि उसे अपनी अध्यापिका की बहुत याद आती है और उसने सभी को क्रिसमस की शुभकामनाएँ भी दी। जब बांडा का परिवार दूसरे शहर को चला गया था, क्योंकि यहाँ उनसे उनके मजाकिया नामों के बारे में कोई नहीं पूछता था, लोग उनका मजाक नहीं उड़ाया करते थे। दूसरे शहर में उनके परिवार के लिए जीवन एकदम अलग था, क्योंकि बड़े शहर में अनेक बहुत से मजाकिया नाम होते हैं, इसलिए कोई भी इनके नामों के बारे में चिंता नहीं करेगा। और इसके अलावा बड़े शहरों में लोग अपने जीवन में व्यस्त रहते हैं और दूसरों के नामों का मजाक बनाने के लिए उनके पास समय ही नहीं होता है। इसलिए वो वह छोड़ करके वह जगह एक बड़े शहर में चले गए थे। Okay, thank you students.